जी बच्चों, Question 8 में if y is equal to cos inverse x whole का square, prove that 1 minus x square y two minus x y one minus two is equal to zero. ये हमने प्रूव करना है। ठीक है बच्चों। जी बच्चों, तो differentiate, differentiate on both side with respect to x. ठीक है, तो ये बन जाएगा d y over d x is equal to d over d x. हाँ जी, तो क्या आ जाएगा बच्चों, कॉस इनवर्स एक्स होल का स्क्वायर, इसका हमने लेना बच्चों डेरिवेटिव। ठीक है जी बच्चों, तो पावर रूल लगाओ। हाँ जी, तो क्या होता है पावर रूल, पावर नीचे, पावर में एक ही कमी, हाँ जी, टू माइनस वन वन हो जाएगा, डेरिवेटिव उसका जिसकी पावर थी, तो पावर बच्चों किसकी थी, पावर थी कॉस इनवर्स एक्स की। ठीक है बच्चों, तो ये डेरिवेटिव का पावर रूल लगाया, पावर नीचे, पावर में एक ही कमी, डेरिवेटिव उसका जिसकी पावर थी, तो पावर किसकी थी यहाँ पे, कॉस इनवर्स एक्स की, तो उसका डेरिवेटिव। ठीक है बच्चों, तो ये आ जाएगा टू कॉस इनवर्स, हाँ जी, कॉस इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है जी, कॉस इनवर्स एक्स का derivative minus one over square root one minus x square. ठीक है, फिर एंगल का एक्स का derivative with respect to x one हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो ये मेरे पास आ गया d y by d x. ठीक है, तो इसको जो है, इसको आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें नीचे वाले को, इधर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा वन माइनस एक्स स्क्वायर, ये बन जाएगा d y over d x is equal to, हाँ जी, minus two cos inverse x. Clear हो गया यहाँ तक? चलें, अब ये मेरा, इसको मैं वाई वन का नाम दे देता हूँ, तो ये बन जाएगा one minus x square into y one is equal to minus two cos inverse x. ठीक है, d y by d x को वाई वन का नाम दे दिया। अब क्या करें, squaring on both side, squaring on both side, दोनों तरफ आप क्या कर लें बच्चों, स्क्वायर ले लें, इसका भी स्क्वायर और इसका भी स्क्वायर। तो जब इसका स्क्वायर लेंगे तो ये बन जाएगा, हाँ जी, वन माइनस एक्स स्क्वायर। ठीक है, जब स्क्वायर लेंगे तो स्क्वायर रूट खत्म हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो ये आ जाएगा इंटू वाई वन का स्क्वायर। जब इसका स्क्वायर लेंगे तो ये बन जाएगा फोर और ये बन जाएगा कॉस इनवर्स एक्स होल का स्क्वायर।
ठीक हो गया। क्या किया, दोनों तरफ स्क्वायर लिया तो स्क्वायर से ये हमारे पास ये रिजल्ट आ गया। तो आप फ्रॉम इक्वेशन वन में देखें क्या कहता है कि कॉस इनवर्स है होल स्क्वायर किसके इक्वल है, वाई के इक्वल है। ठीक है, तो ये मेरा वही है, तो इसकी जगह वाई पुट कर देता हूँ, तो ये बन जाएगा one minus x square into y one का square is equal to four y. कहाँ से पता चला बच्चों, फ्रॉम इक्वेशन वन से हमें पता चला ये चीज़ वाई के इक्वल है। ठीक है, अब again differentiate on both side. जी बच्चों, differentiate on both side with respect to x, दोनों तरफ एक्स से डिफ्रेंशिएट कर दें। ठीक है, तो इसका क्या आ जाएगा, derivative with respect to x किसका आएगा, one minus x square into y one का स्क्वायर इज इक्वल टू, हाँ जी, derivative with respect to x किसका, फोर वाई का। ठीक है, ये चीज़ चलें जी, डिफ्रेंशिएट कर दिया विद रिस्पेक्ट टू एक्स। चलें अब यहाँ पे प्रोडक्ट रूल, ये एक फंक्शन ये है एक ये है, तो पहला वैसे डेरिवेटिव दूसरे फंक्शन का प्लस दूसरा वैसे डेरिवेटिव बच्चों किसका आएगा, फर्स्ट फंक्शन का। ठीक है, ये मैं आपको स्टेप बाय स्टेप करके दे रहा हूँ। तो फोर बाहर आ जाएगा, कांस्टेंट के साथ वेरिएबल तो कांस्टेंट बाहर आ जाएगा, डेरिवेटिव किसका आएगा, वेरिएबल, तो, तो ये बन जाएगा d y over d x. ठीक हो गया बच्चों। चलें जी, अब ये आ जाएगा, हाँ जी, first function as it is, पहला वैसे दूसरे का डेरिवेटिव, पावर रूल लगाएं, पावर नीचे, पावर में एक ही कमी, डेरिवेटिव उसका जिसकी पावर थी, तो पावर किसकी थी, वाई वन की, तो d y one over d x plus दूसरा वैसे दो जी, ये वैसे आ जाएगा, डेरिवेटिव फर्स्ट का पहले फंक्शन का, तो वन का ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है, और माइनस एक्स स्क्वायर का टू एक्स, तो ये बन जाएगा माइनस का टू एक्स। ठीक है, वन माइनस एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या बन जाएगा, minus two x is equal to four, और ये मेरा क्या है, d y by d x is equal to, इसको वाई वन का नाम दे देता हूँ बच्चों। ठीक हो गया जी बच्चों। तो ये मेरा d y one over d x, ये मेरा, इसको मैं वाई टू का नाम दे देता हूँ, तो मेरे पास क्या बन जाएगा फिर जी, इसको जब मैं वाई टू का नाम दूंगा तो मेरे पास ये आ जाएगा बच्चों, one minus x square two y one और ये y two plus y one का square minus two x is equal to four y one. ठीक हो गया बच्चों। अब यहाँ पे देखें, इसको ज़रा तरतीब दे दें, वन माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है, इंटू टू वाई वन, हाँ जी वाई टू, हाँ जी प्लस माइनस माइनस, ये बन जाएगा टू वाई वन का स्क्वायर, ठीक है, इंटू एक्स हो जाएगा, is equal to four y one.
ठीक है, अब यहाँ पे देखें जो कॉमन आ रहा है उसको कॉमन ले लें, टू वाई वन इधर भी है, टू वाई वन इधर भी है, ठीक है। या फिर ऐसा करें dividing on both side, dividing on both sides by two y one. क्या करें बच्चों, दोनों तरफ टू वाई वन से डिवाइड कर दें। जब यहाँ पे टू वाई वन से डिवाइड करेंगे तो ये कैंसिल हो जाएगा, तो ये बन जाएगा one minus x square y two minus, जब इसको टू वाई वन पे डिवाइड करेंगे तो ये टू से टू कैंसिल, एक वाई वन से एक ये कैंसिल हो जाएगा, बाकी बन जाएगा एक वाई वन रह जाएगा, तो ये बन जाएगा minus x y one is equal to, हाँ जी, जब इधर टू वाई वन से डिवाइड करेंगे टू टू द फोर हो जाएगा और वाई वन से वाई वन कैंसिल हो जाएगा, तो इज़ इक्वल टू टू आ गया। अब इस टू को लेफ्ट साइड पे ले आए तो ये बन जाएगा one minus x square y two minus x y one minus two is equal to zero, और यही तो बच्चों हमने प्रूव करना था, तो हैंस प्रूव। ठीक है बच्चों।